लगातार तीसरी बार BJP की जीत के बाद से ही विपक्ष की नींद गायब है। विपक्ष के नेता खासकर Sanjay Raut तिलमिलाए हुए हैं। Sanjay Raut लगातार लोकसभा चुनाव के दौरान ये दावा कर रहे थे कि PM Modi की वापसी नहीं होगी, लेकिन PM Modi के फिर से प्रधानमंत्री बनने के बाद से ही Sanjay Raut झल्ला गए हैं और अब Sanjay Raut को महाराष्ट्र में भी अपनी पार्टी की हार दिख रही है। BJP ने महाराष्ट्र में मास्टर स्ट्रोक चलकर Sanjay Raut और उनकी पार्टी की चिंता बढ़ा दी है। दर्शकों, विपक्ष की सरकारें फ्री योजना लेकर आती है तो बहुत खुश होती है, लेकिन जब BJP और NDA की सरकारें युवाओं को रोजगार देने के लिए कोई योजना लेकर आती है तो विपक्ष को मिर्ची लग जाती है। दर्शकों, विपक्ष को सिर्फ राजनीति करनी आती है, वो लोगों को बरगलाना जानती है। दर्शकों, विपक्ष के हिसाब से सिर्फ जनहित का ठेका तो विपक्ष ने ही उठा रखा है। विपक्ष और Rahul Gandhi खटाखट वादे करे तो ठीक, लेकिन अगर BJP युवाओं को रोजगार देने के लिए कोई योजना लेकर आती है तो विपक्ष बौखला जाता है। लेकिन विपक्ष के नेता इस समय कुंठा से इतने ग्रसित हैं कि महाविकास अघाड़ी के नेता ने राजनीतिक शुचिता को भी तार तार कर दिया है। कैसे बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल महाराष्ट्र सरकार ने लाडला भाई योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत सरकार बारहवीं पास लड़कों को आर्थिक मदद देगी। सरकार की इस योजना पर Shivsena उद्धव गुट के नेता Sanjay Raut तिलमिलाए हुए हैं और वो लगातार BJP और Shinde सरकार पर निशाना साध रहे हैं और एक बार फिर उन्होंने प्रदेश सरकार पर अपनी भड़ास निकाली है। Shivsena उद्धव गुट के नेता Sanjay Raut ने कहा है कि महाराष्ट्र सरकार पर आठ लाख करोड़ रुपए का कर्ज है, ये कोई छोटा रकम नहीं है। लोकसभा चुनाव में हार के बाद सरकार की ओर से लाडला भाऊ योजना लाई जा रही है। लाडली बहना योजना मध्य प्रदेश की योजना है जिसे महाराष्ट्र सरकार ने कॉपी किया है। उन्होंने कहा कि अब लाडला भाई योजना के तहत बारहवीं पास लड़कों को छह हजार और बेरोजगारों को दस हजार रुपए दिए जाएंगे और लाडली बहना को सिर्फ पंद्रह सौ रुपए। हमारी मांग है कि लाडला बहना योजना के तहत बहनों को भी दस हजार रुपए दिए जाएं, तभी उनका घर चलेगा। वहीं Sanjay Raut ने PM Modi पर भी निशाना साधा है। Sanjay Raut सपने देख रहे हैं कि BJP और RSS में अनबन हो जाए। संघ प्रमुख Mohan Bhagwat के एक बयान के बाद Sanjay Raut ने कहा है कि सर संघ संचालक Mohan Bhagwat आदरणीय है। आजकल जब से चुनाव का निर्णय हुआ है और Modi जी के अल्पमत की सरकार दिल्ली में बैठी है, तब से मोहन जी बहुत सी बातें बहुत ही बेबाकी से बोल रहे हैं। अब ये सुपरमैन कौन है, विष्णु के अवतार कौन है, या जिस तरीके से कहा गया नॉन बायोलॉजिकल व्यक्ति कौन है, ये पूरा देश जानता है। Sanjay Raut ने कहा कि भागवत साहब ने खुलकर बोलना चाहिए कि इस देश में जो हो रहा है, अभी भी अल्पमत की सरकार होने के बाद वो देश के लोकतंत्र के लिए और संविधान के लिए ठीक नहीं है। इस देश में कॉमन मैन ही सुपरमैन है और ये कॉमन मैन ने अपने आप को भगवान समझने वाले लोगों को बहुमत से दूर रखा है। तो मैं मानता हूं कि इस देश का मतदाता कॉमन मैन ही सुपरमैन है। अब Sanjay Raut BJP और Shinde सरकार पर तो निशाना साध रहे हैं, लेकिन MVA गठबंधन में सब कुछ ठीक नहीं है। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव 2024 में सीट बंटवारे को लेकर महाविकास अघाड़ी गठबंधन में छिरी रार पर Sanjay Raut ने कहा कि तीनों प्रमुख पार्टी है, वो अपने अपने सीटों पर असेसमेंट कर रही है। सभी पार्टी को अधिकार है कि पूरे सीटों के ऊपर अपनी ताकत क्या है, हम कहां लड़ सकते हैं, उस बारे में अपना असेसमेंट करके फाइनली हम एक साथ बैठेंगे तो सीट का आदान प्रदान होगा। तो देखा आपने कैसे महाराष्ट्र सरकार के फैसले से Sanjay Raut चिंतित है कि इस योजना की वजह से उनकी पार्टी का क्या होगा। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।